आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक बहाली से जुड़े एक लेटेस्ट अपडेट कक्षा एक से पाँच और कक्षा छः से आठ के अभ्यर्थियों के लिए। प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने एक बार फिर से कहा कि बिहार में जो शिक्षक बहाली हो रही है, इसमें आपको बता दें कि कैंप का आयोजन अगले माह किया जाएगा। यह एक बहुत ही बड़ी खबर है आप सभी अभ्यर्थियों के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार शिक्षक नियोजन के लिए जो है कक्षा छः से आठ का कॉउंसलिंग नेक्स्ट मंथ में कराने जा रही है विभाग। हालांकि आपको बता दें इससे पहले प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने कहा था कि अक्टूबर में कैंप का आयोजन किया जाएगा, लेकिन आ, कुछ कारणों से अक्टूबर में कैंप का आयोजन नहीं किया जा सका है। अब जो है प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने एक बार फिर से कहा है कि अगले माह अर्थात नवंबर में जो है आपका कक्षा छः से आठ के लिए कैंप का और काउंसलिंग का आयोजन किया जाएगा। साथ ही आपको बता दें यहाँ पर एक से पाँच की शिक्षक बहाली की बात करें तो एक से पाँच का फाइनल मेरिट लिस्ट जो है माननीय हाईकोर्ट के आदेश के बाद जारी होगा। जी हाँ, आपको बता दें प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने एक बार फिर से कहा है कि कक्षा एक से पाँच का फाइनल मेरिट लिस्ट माननीय हाईकोर्ट के आदेश के बाद जारी होगा। डीएलएड प्राथमिकता मुद्दे के कारण लेट हो रही है। आप सभी अभ्यर्थियों से प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह जो है बी पॉजिटिव रहने का जो है आग्रह बार बार कर रहे हैं, तो आप सभी अभ्यर्थी बी पॉजिटिव रहे, आप सभी अभ्यर्थियों की संभवतः बहाली हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर आपको बता दें कि बहाली संभवतः जो है दिसंबर या जनवरी तक आप सभी अभ्यर्थियों को हो सकता है। जी हाँ, आपको बता दें आप सभी अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग संभवतः जो है दिसंबर या जनवरी तक जनवरी तक जो है हो जाएगा। लेकिन इसमें भी सबसे बड़ी बात यहाँ पर आपको बता दें कि प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह लगातार दावा कर रहे हैं, वे हर संभव प्रयास भी कर रहे हैं कि आप सभी अभ्यर्थियों का जो है ज्वाइनिंग समय पर हो जाए। लेकिन माननीय पटना हाईकोर्ट में जो है कक्षा एक से पाँच का मामला है, इस वजह से जो है फाइनल मेरिट लिस्ट जारी नहीं किया जा सकता है। इसलिए फिलहाल आप सभी अभ्यर्थी फाइनल मेरिट लिस्ट का कक्षा एक से पाँच का वेट करें। अगले माह आपको याद होगा कि नौ नवंबर को जो है संभवतः प्राथमिकता वाला मैटर पर फैसला आएगा। उस उधर जो है दिसंबर सीटेट को लेकर के भी पटना हाईकोर्ट में दो नवंबर को सुनवाई है। अगर उस दिन फैसला हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर ये बहाली की प्रक्रिया जो है और भी काफ़ी पेचीदा हो सकता है। फिलहाल वेट करें। तो ये था आज का एक लेटेस्ट अपडेट आप सभी अभ्यर्थियों के लिए। इस अपडेट में।